नमस्कार, The Lallantop देख रहे हैं आप और मैं गरिमा। खबर पर बढ़ते हैं उसके पहले जरूरी बात। क्या हाल है यूपी शुरू हो चुका है। अब सौरभ द्विवेदी The Lallantop पर नहीं दिखाई देंगे। उनको देखने सुनने का एक नया पता है, हमारा नया चैनल Lallantop यूपी, जहां पर चुनावी कंटेंट तो है ही, साथ में है व्लॉग, बतकुचन, लाइव, ज्ञान और बहुत कुछ नया। तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा नया चैनल। चैनल का पता नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब खबर पर आते हैं। Mariyappan Thangavelu, भारत का गोल्डन बॉय। रियो पैरालंपिक्स के गोल्ड मेडलिस्ट मरियप्पन ने टोक्यो में भी मेडल जीत लिया है। Tokyo paralympics में मरियप्पन ने Men's High Jump की टी बयालीस कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता है। साथ ही इसी इवेंट में भारत के Sharad Kumar ने bronze medal अपने नाम किया। शरद ने फाइनल में एक दशमलव आठ तीन मीटर की जंप लगाकर ब्रॉन्ज मेडल जीता, जबकि मरियप्पन ने एक दशमलव आठ छह मीटर की जंप के साथ सिल्वर। और इन मेडल्स के साथ टोक्यो ट्वेंटी ट्वेंटी पैरालंपिक्स में भारत के मेडल्स की संख्या आठ से बढ़ाकर दस हो गई है, जिसमें दो गोल्ड, पांच सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज शामिल हैं। बता दें कि Mariyappan Thangavelu Tokyo paralympics में भारत की सबसे बड़ी उम्मीदों में से एक थे। वो इन उम्मीदों पर खरे भी उतरे। हालांकि मरियप्पन के चेहरे पर दोबारा गोल्ड न जीत पाने की निराशा साफ दिख रही थी। एक दशमलव आठ आठ मीटर की जंप के लिए उनकी टक्कर अमेरिका के ग्रीवे से थी। दोनों खिलाड़ियों को तीन प्रयास करने थे, लेकिन मरियप्पन तीनों ही प्रयास में एक दशमलव आठ आठ मीटर को पार करने में नाकाम रहे। वरुण, शरद और मरियप्पन का ऐसा रहा प्रदर्शन। आपको जानकर हैरानी होगी कि Men's High Jump के टी बयालीस फाइनल में दस में से तीन प्रतिभागी भारत के थे, Mariyappan Thangavelu, Sharad Kumar और वरुण सिंह भाटी। एक दशमलव सात तीन मीटर की ऊंची कूद पार करने के बाद अगला पड़ाव एक दशमलव सात सात मीटर का था। Mariyappan Thangavelu, Sharad Kumar और वरुण सिंह भाटी ने पहले ही प्रयास में इसे पार कर लिया। कोई दिक्कत नहीं हुई। लगने लगा कि तीनों ही खिलाड़ी पोडियम फिनिश करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक दशमलव आठ शून्य मीटर की ऊंची कूद में वरुण सिंह भाटी नाकाम रहे। उनकी तीनों कोशिशें नाकाम रही और इस तरह रियो पैरालंपिक्स के ब्रॉन्ज मेडलिस्ट भाटी को खाली हाथ ही बाहर होना पड़ा। Sharad Kumar को मिला ब्रॉन्ज। अब सिर्फ फाइनल इवेंट में पांच ही खिलाड़ी बचे थे। बाकी एथलीट्स भी एक दशमलव आठ शून्य मीटर मार्क से पार पाने में नाकाम रहे, यानी अब पांच खिलाड़ी मेडल्स की रेस में थे और अगला पड़ाव एक दशमलव आठ तीन मीटर का। हालांकि Mariyappan Thangavelu और Sharad Kumar को ज्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ी, पहले ही प्रयास में दोनों कामयाब हुए। उधर अमेरिका के सेम ग्रीवे ने पहली ही कोशिश में एक दशमलव आठ तीन मीटर की कूद लगाई। फ्रांस और पोलैंड के खिलाड़ी इसे पार पाने में नाकाम रहे और इस तरह मरियप्पन और Sharad Kumar का मेडल तो पक्का हो गया। लेकिन शरद एक दशमलव आठ छह मीटर की ऊंची कूद के तीनों ही प्रयासों में विफल रहे और ब्रॉन्ज से संतोष करना पड़ा, जबकि मरियप्पन ने तीसरे प्रयास में एक दशमलव आठ छह मीटर को पार किया। आखिर में बचे थे सेम ग्रीवे और रियो पैरालंपिक्स के गोल्ड मेडलिस्ट Mariyappan Thangavelu.
जैसे कि आपको हमने पहले ही बताया कि मरियप्पन तीनों ही प्रयास में एक दशमलव आठ आठ मीटर को पार करने में नाकाम रहे और सैम ग्रीवे ने अपनी आखिरी कोशिश में बाजी मार ली। इस तरह मरियप्पन को सिल्वर से संतोष करना पड़ा। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है Avinash ने। आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।